अब हम करेगे कोशन नमबर 4 क्या दिया है find the product using suitable properties यहाँ पर हमें property use करना है और हमें product find out करना है multiply करना है अब यहाँ पर 103 दिया है 738 into 103 दिया है तो 103 को हम लोग 100 plus 3 भी बोल सकते है 3 भी लिख सकते है suppose 235 दिया है तो हम लोग उसको 200 plus 35 भी लिख सकते है उसी तरह से 103 तो 100 plus 3 कोई भी नमबर हो तो first नमबर जो है वो इधर आ जाएगा और उसके बाद वाला नमबर पीछे आएगा तो उसे तरह से यहाँ पर हम लोग लिखेगे 738 into अब ब्रैकेट में हम लिख देगे ब्रैकेट में हम लोग क्या लिखेगे 103 की जगाओ पर 100 plus 3 अब क्या होगा यही नमबर को हम 100 से मल्टिप्लाई करेगे और सेम नमबर को 3 के साथ भी मल्टिप्लाई करेगे 738 into 100 अब प्लस है तो हम लोग प्लस दालेगे वापस सेम लिखेगे 738 into 3 अब 3 से मल्टिप्लाई करेगे अब यह दोनों नमबर साथ में और यह दोनों नमबर साथ में लेगे तो 738 और 2 0 है तो सेम 2 0 आएगा फिर प्लस तो हम लोग लगाएगे प्लस अब यह दोनमबर को हम मल्टिप्लाई करेगे 738 into 3 ओके 3 8 सा 24 2 केरी 3 3 सा 9 10 11 1 केरी 3 7 सा 21 1 22 तो 2214 ओके अब यह दोनमबर को हम मल्ट एड करेगे 0 प्लस 4 4 0 प्लस 1 1 2 प्लस 8 10 1 केरी 2 प्लस 3 5 5 प्लस 1 6 और यह 7 का 7 या तो फिर आपको ऐसे एडिशन करना है 7,000 73,800 प्लस 2,240 इस तरह से भी तुम लोग एड कर सकते हो 4 1 0 6 7 तो 76,114 ओके यह हमारा आंसर है कॉपी डाउन दिस अब हम करेगे सेकेंड वाला ओके सेकेंड वाला क्या है 854 इंटो 102 तब 102 है तो इसको हम लोग केसा लिखेगे 102 इस इकोल टो 100 प्लस 2 ओके तो यहाँ पर हम लिखेगे 854 इंटो यहां ब्रैकेट में लिखेगे 100 प्लस 2 ओके अब यह इसको और इसको मल्टिप्लाई करेगे और यह दोनों को करेगे अब लिखेगे 854 इंटो 100 अब इधर प्लस है तो हम प्लस लगाएगे फिर वापस 854 इंटो 2 ओके अब यह दोनों को मल्टिप्लाई करेगे तो सेम आंसर आएगा 854 और 2 0 है तो 2 0 लगाना है अब यहाँ पर प्लस अब यह दोनों को मल्टिप्लाई करेगे 854 इंटो 2 2 4 जा 8 2 5 जा 10 1 कैरी 2 8 जा 16 ने 1 17 तो यहाँ पर आएगा 1708 अब यह दोनों को हमें एड करना है तो देखो last last number करो 0 और 8 8 0 प्लस 0 0 7 प्लस 4 11 1 कैरी 1 प्लस 5 6 6 प्लस 1 7 और 8 का 8 तो हमारा आंसर हो गया 87,108 ओके कोपी डाउन अब हम लोग करेगे सी वाला ओके सी वाला क्या है 258 इंटो 1008 ओके अब 1008 है तो हम 1000 प्लस 8 लिकेगे ओके इसको हम लोग क्या लिकेगे 1008 तो 1000 प्लस 8 तो सबसे पहले हम लिकेगे 258 इंटो अब इसकी जगा उपर हम लिकेगे 1000 प्लस 8 ओके अब यह दोनों का मल्टिप्लाई होगा पहले और उसके बाद यह दोनों का ओके तो सबसे पहले हम लोग करेगे 258 इंटो 1000 फिर यहां प्लस है तो हम सीम प्लस लगाएगे अब 258 इंटो 8 ओके अब 258 सेम आएगा 258 और यहां पर 30 है तो 30 लग जाएगे सेम अब यह दोनों को हम मल्टिप्लाई करेगे यहां पर 258 इंटो 8 ओके 8 ओके यहां पर आगया 2064 ओके अब देखो यहां इसको एड करना है 0 प्लस 4 तो 4 जेरो प्लस 6 तो 6 जीरो प्लस जीरो तो 0, 8 प्लस 2, 10, 1 केरी, 5 प्लस 1, 6 और 2, तो अब यह हमारा नंबर बन गया, 2 लेक, 60,000, 64, यह हमारा आंसर है, copy down this one, अब हम करेगे D वाला, D वाला क्या है, 1005 into 168, अब यहाँ पर पहले नंबर दिया है, अभी तक हमने किया था उसमे, 0 वाले नंबर पीछे दिये हुए ते 1, 2 और 3 सम्मे, 4 सम्मे पहले दिया है, तो अब 1005 है, तो उसको हम लोग कैसा लिकेगे, 1000 plus 5, तो यहाँ पर हम लिकेगे, 1000 plus 5, ओके, into 168, पहले 1000 into 168 करेगे, 1000 into 168, अब plus है, तो यहाँ प्लस लिकेगे, अब 5 into 168, तो 5 into 168, ओके, अब यह दोनों को हम multiply करेगे, तो हमारा answer क्या आएगा, 168 और 30 से, तो सेम 30 आएगे, फिर plus, अब यह दोनों को हमें multiply करना है, तो हम यह multiply करेगे, 168 into 5, 5, 8s are 40, 4 carry, 5, 6s are 30, 30 plus 4, 34, 3 carry, 5, 1s are 5, 6, 7, 8, तो कितना आया, 840, तो यहाँ हम लिकेगे, 840, यह दोनों नंबर की जगा उपर, 840, अब हमें add करना है, 0, 0, 0, 0, 0 plus 4, 4, 8 plus 0, 8, अब 8, 6, 1, ओके, तो हमारा answer क्या हो गया, 168,840, ओके, copy down this, यहाँ हमारा question number 4, finish होता है, I think आपको ये वीडियो समझ में आया होगा, अगर मेरा वीडियो समझ में आ रहा है, तो मेरे वीडियो को लाइक करना, मेरे चैनल सब्सक्राइब करना, और अपने फ्रेंट्स के साथ के सहर करना, थैंक यू, वेरी मज़,